आज की वीडियो में आप देख सकते हो कि भाई मेरे पास क्रम्पटन कंपनी का ये एक ac dc bulb repairing के लिए आया है और ये बल्ब लगभग हमारा दो तीन साल पुराना हो चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हो पाँच छः दो हज़ार इक्कीस का ये बल्ब है। अब इस बल्ब के अंदर प्रॉब्लम क्या आ रही है कि ना तो ये बल्ब हमारा बैटरी पे काम करता है। ये देखिए, ये जो दो पॉइंट है इसको जब हम शॉर्ट करते हैं तो ये बल्ब हमारा जलने लगता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ना तो ये बैटरी पे काम कर रहा है और ना ही इसको जब हम होल्डर के अंदर लगाते हैं तब ये काम करता है। ये देखिए, इस तरीके से मैं होल्डर के अंदर लगा रहा हूँ तो अभी भी ये बल्ब हमारा काम नहीं कर रहा। वहीं मेरे पास एक सही बल्ब है, इसको मैं लगा के चेक करा दूं, कहीं आप सोचो कि मैंने होल्डर के पीछे से सप्लाई बंद कर रखी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये बल्ब हमारा बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रहा है। तो यहाँ पे इस बल्ब के अंदर क्या प्रॉब्लम है, कैसे चेक करना है, सब कुछ मैं आज की वीडियो के अंदर आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से पूरा देखना, तभी आपको अच्छे से सारी चीज़ें समझ में आएगी। तो देखिए फ्रेंड, जब भी आपके किसी भी ac dc bulb के अंदर ये प्रॉब्लम आ जाए कि आपका बल्ब ना तो बैटरी से काम कर रहा है और ना ही लाइट पे काम कर रहा है, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने बल्ब के ये जो ऊपर वाली चीज़ होती है जिसको डिफ्यूजर बोला जाता है, इसको खोलना है। तो इसे खोलने के लिए देखिए फ्रेंड, सिंपली हम क्या कर सकते हैं, हम एक तो इस टाइप का ओपनर ले सकते हैं या फिर कोई पतला पेचकस ले सकते हैं। तो मेरे पास ये ओपनर है, तो इसी की मदद से हम इसके डिफ्यूजर को खोलेंगे। और खोलने का तरीका मैंने कई बार बताया है led bulb repairing के वाली वीडियो में। तो यहाँ पे जैसे कि ये डिफ्यूजर हमारा इसकी बॉडी के साथ चिपका हुआ है, तो यहीं पे हमें क्या करना है, ओपनर को फंसाना है, ठीक है, ताकि जो इसका प्लास्टिक वगैरह है वो क्रैक ना हो और हम अच्छे से इसे खोल पाएँ। तो इसके लिए देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे इस ओपनर को अंदर डालने की कोशिश कर रहा हूँ। तो देखिए मेरा जो ओपनर है यहाँ पे अंदर चला गया है, ठीक है। अब इसको हम धीरे-धीरे आगे की तरफ बढ़ाएंगे ताकि आराम से बिना इसका प्लास्टिक क्रैक हुए इसका डिफ्यूजर बाहर आ जाए। तो इस तरीके से हमें आगे की तरफ प्रेस करना है और ये देखिए बड़े आराम से जो इसका डिफ्यूजर है ये हमने खोल लिया है और अंदर आप देख सकते हो कितना ज़्यादा कचरा इसके अंदर भरा हुआ है। तो इसको हम बाद में साफ कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, इसके ऊपर के डिफ्यूजर को खोलने के बाद ये हमारा इसका एमसीपीसीबी पैनल है और इसके अंदर काफ़ी सारी हमारी येलो कलर की एसएमडी लगी हुई है। तो यहाँ पे देखिए मैं थोड़ा सा जूम करके आपको सारी चीज़ें दिखा दूं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, जैसे हम एलईडी पैनल के एमसीपीसीबी पैनल के अंदर देखते थे, सेम उसी तरीके से हमें यहाँ पे नज़र मारनी है इस पैनल के एसएमडी के ऊपर। तो यहाँ पे हमें क्या नज़र मारनी है, हमें ये देखना है क्या कोई एसएमडी जल तो नहीं गई है या कोई एसएमडी हमारी काली तो नहीं पड़ गई है, बीच में से कोई काला धब्बा तो नहीं है। ये चीज़ें हमें आंखों से सबसे पहले ट्रेस करनी है। उसके बाद हमें ये भी देख लेना है कि ये जो इसके अंदर से वायर आ रही है, ये वायर कहीं से निकल तो नहीं गई है, टूट तो नहीं गई है।
तो जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ फ्रेंड, मुझे सारी की सारी एसएमडी यहाँ पे फ्रेश नज़र आ रही है और ये जो वायर है ये भी अपनी जगह पे जुड़ी हुई है। तो यहाँ से तो फिलहाल मुझे कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रही है। तो अब हम क्या करेंगे, एक बार यहाँ पे इसको होल्डर के अंदर लगाएंगे, बल्ब को होल्डर के अंदर लगाएंगे और यहाँ पे हम एक बार वोल्टेज चेक करेंगे कि भाई यहाँ पे वोल्टेज आ भी रही है इस पैनल को जलाने के लिए कि नहीं आ रही है। तो ये चीज़ हम हमें कंफर्म करनी है। तो इसके लिए देखिए मैंने होल्डर के अंदर बल्ब को लगा दिया। अब उसके बाद हम लेंगे अपना मल्टीमीटर। तो ये देखिए फ्रेंड, ये है मेरा मल्टीमीटर और मल्टीमीटर को हम कहाँ पे सेट करेंगे, डीसी 200 वोल्टेज पे। ये चीज़ मैंने आपको कई बार बताई है, आपको हमेशा डीसी 200 वोल्टेज पे ही मल्टीमीटर को रखना है जब भी आप किसी भी एलईडी बल्ब या चार्जिंग बल्ब को चेक कर रहे हो। तो ये मैंने कर दिया है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, ये है हमारी मल्टीमीटर की प्रोब। अब यहाँ से देखिए हम इसकी वोल्टेज को चेक करेंगे तो इसके अंदर देखिए हमारी तीन वायर दे रखी है। तो इसके अंदर देखिए एक हमारी बी माइनस यहाँ पे लिखा हुआ है। थोड़ा सा ये भी मैं आपको जूम करके दिखा दूं, ये चीज़ें आपको थोड़ा सा क्लियर होनी चाहिए। तो इसके अंदर देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे देखिए बी माइनस लिखा हुआ है और वी माइनस लिखा हुआ है और वी प्लस लिखा हुआ है। तो हमें क्या करना है, एक बार तो ये जो हमारा वी माइनस है और वी प्लस है यहाँ पे प्रोब को रखना है और उसके बाद बी माइनस और बी वी प्लस पे हमें यहाँ पे प्रोब को रखना है। तो यहाँ पे इस तरीके से हम वोल्टेज को चेक करेंगे। तो चलिए यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे V माइनस और वी प्लस पे हम रख रहे हैं। मल्टीमीटर की स्क्रीन पे देख सकते हो हमें कोई भी वोल्टेज नहीं मिल रही है। इसी तरीके से इस प्रोब को हम यहाँ पे रखते हैं तो यहाँ पे भी कोई वोल्टेज नहीं मिल रही है। तो इसका मतलब क्या हुआ फ्रेंड कि यहाँ पे देखिए वोल्टेज नहीं आ रही है, तो हो सकता है कि इस एलईडी बल्ब के ड्राइवर सर्किट के अंदर कोई प्रॉब्लम हो। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, इस बल्ब के जो ड्राइवर सर्किट है उसे हमें खोल के चेक करना पड़ेगा। तो हमें क्या करना है, फिर से अपना ओपनर लेना है। ये देखिए हमारे पास ओपनर है। अब हम क्या करेंगे, देखिए इसके नीचे साइड में आपको ये कट दिखाई दे रहा है ना, यहाँ पे ओपनर को डालना है, ठीक है। आपको बीच में नहीं डालना है, इसके अंदर नहीं डालना है, यहाँ पे ओपनर को डालना है और फिर इसको ऊपर की तरफ उठाने की कोशिश करना है, जैसे हमने डिफ्यूजर को खोला था। तो इसी तरीके से हम यहाँ पे क्या करेंगे, जोर लगाएंगे। ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से हमें जोर लगाना है और जोर लगाने के बाद देखिए ये जो हमारा ओपनर है ये अंदर की तरफ चला गया है और इसको हम ऊपर की तरफ उठाएंगे। तो ये देखिए बड़े आराम से ये हमारा खुल गया है और इसके अंदर आप देख सकते हो कि हमारा जो इसका ड्राइवर सर्किट है वो लगा हुआ है और अंदर की तरफ हमारी बैटरी लगी हुई है। और अंदर आप देख सकते हो फ्रेंड बहुत सारा कचरा इसके अंदर देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं जूम करके आपको नज़दीक से दिखा दूं, सारी चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए। यहाँ पे कुछ इस तरीके से इसके अंदर सारा सर्किट दे रखा है जिसके अंदर बहुत सारी डस्ट मिट्टी डली हुई है। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले ये जो बैटरी वाला पॉइंट है इसको हम इस तरीके से निकाल देंगे।
देखिए यहाँ पे इस तरीके से निकाल देंगे, ठीक है। ये मैंने निकाल दिया है। तो अब आपको साफ-साफ सारी चीज़ें दिखाई दे रही होंगी। तो यहाँ पे अब हमें क्या करना है, अब हमें यहाँ पे मोटा-मोटा एक बार नज़र डालनी है सारे कंपोनेंट्स पे कि कोई कंपोनेंट्स हमारा ख़राब तो नहीं है, जल तो नहीं गया है, कोई कैपेसिटर हमारा फूला तो नहीं है, कोई चीज़ जल तो नहीं गई है। तो यहाँ पे जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ फ्रेंड कि मुझे यहाँ पे कुछ चीज़ें ख़राब नज़र आ रही है। यहाँ पे देखिए क्या ख़राब नज़र आ रहा है मुझे। यहाँ पे देखिए फ्रेंड, ये जो एसी वाली वायर है ये हमारे यहाँ पे सर्किट पे आई, ठीक है, और यहाँ से ये हमारा फ्यूजर रेजिस्टेंस लगा होता है, उसके बाद ही सप्लाई पूरे सर्किट को मिलती है। तो यहाँ पे देखिए ये वाला जो फ्यूजर रेजिस्टेंस है ये मुझे क्रैक नज़र आ रहा है। ये देखिए, इसको मैं थोड़ा सा ऊपर करके दिखा दूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये फ्यूजर रेजिस्टेंस हमारा टूट गया है और ये हल्का सा बीच में से मुझे जला हुआ नज़र आ रहा है, यानी थोड़ा सा काला काला सा पड़ गया है, जो कि चेक करने के बाद ही क्लियर होगा। चलिए इसे भी हम एक बार कंफर्म कर लेते हैं। और हो सकता है फ्रेंड कि इसी की वजह से ही हमारा ये जो बल्ब है पूरा काम ना करता हो, क्योंकि आपको भी पता है कि ये जो बल्ब है लगभग ढाई तीन साल पुराना बल्ब हो चुका है। तो ऐसे ही प्रॉब्लम आना कोई बड़ी बात नहीं है। तो यहाँ पे चलिए जो दूसरा फ्यूजर रेजिस्टेंस है उसको हम एक बार चेक कर लेते हैं कि वो सही है या फिर ख़राब है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, फिर से देखिए मल्टीमीटर को कहाँ पे रखेंगे। अब हम बजर मोड पे रखेंगे मल्टीमीटर को। ये मैंने बजर मोड पे मल्टीमीटर को सेट कर दिया है। ये देखिए जब मैं दोनों प्रो को टच कर रहा हूँ तो यहाँ पे हमें बीप सुनाई दे रही है। तो यहाँ पे देखिए अब हमें क्या करना है, देखिए ये जो हमारा फ्यूजर रेजिस्टेंस है, एक प्रोब को तो हमें इस वाली लेग पे रखना है और दूसरे प्रोब को हमें दूसरी वाली लेग पे रखना है। तो इस तरीके से देखिए जब हम दोनों प्रोब को रख रहे हैं तो मल्टीमीटर की स्क्रीन पे ना तो हमें कोई वैल्यू दिखाई दे रही है और ना ही कोई बीप आ रही है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो फ्यूजर रेजिस्टेंस है ये भी हमारा ख़राब हो चुका है, इसके अंदर हमें बीप या वैल्यू मिलनी चाहिए जो कि हमें नहीं मिल रही है। तो प्रॉब्लम हमें यहीं पे मिल गई है। अब ये चीज़ हम सबसे पहले बदल के देखेंगे, उसके बाद ही हमें क्लियर होगा कि प्रॉब्लम सही हुई कि नहीं हुई, क्योंकि पहले जो चीज़ दिखाई दे रही खराब हमें उसे ही पहले रिप्लेस करना है, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस तरीके से ये पेच हमारा लगा हुआ है इसको हम खोल लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे हमने पेच को खोल लिया है। अब पेच को खोलने के बाद हम क्या करते हैं, यहाँ से इसको ऐसे बाहर की तरफ कर लेते हैं। तो हमें क्या करना है, ये जो फ्यूजर रेजिस्टेंस है इसको निकाल के इसकी जगह पे दूसरा फ्यूजर रेजिस्टेंस डालना है। तो मैं एक बार दूसरा फ्यूजर रेजिस्टेंस ले लेता हूँ। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने अड़सठ ओम के दो रेजिस्टेंस लिए हैं और दोनों रेजिस्टेंस हमारे एक एक वाट के हैं। अब इस रेजिस्टेंस के अंदर भी ना काफ़ी सारे लोगों को प्रॉब्लम होती है, वो ये पता नहीं लगा पाते कलर कोड को देख के कि ये रेजिस्टेंस हमारा कितने ओम्स का है। तो इसका बिल्कुल आसान सा तरीका है। देखिए इसके लिए आपको क्या करना है, जैसे कि मेरे पास ये मेरा टैबलेट है, इसके अंदर मैं आपको बता रहा हूँ, आप अपने किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। ऐप का जो नाम है वो है आर कैलकुलेटर। आपको इस नाम की एप्लीकेशन प्ले स्टोर पे बड़े आराम से मिल जाएगी। और यहाँ पे देखिए जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस टाइप का ये पेज खुल जाएगा। जैसे कि ये मेरे पास रेजिस्टेंस है, हमें इसके ओम्स का पता लगाना है कि भाई ये कितने ओम्स का है। जैसे कि मैंने बता तो दिया है, लेकिन फिर भी हम यहाँ पे समझेंगे। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले इसके कलर को देख लो। तो इसके अंदर जो पहला कलर है वो हमारा ब्लू कलर का है, दूसरा कलर हमारा ग्रे कलर का है और तीसरा कलर हमारा ब्लैक कलर का और चौथा कलर हमारा गोल्डन कलर का है। तो हम यही कलर इसके अंदर डालेंगे। तो पहला कलर है हमारा ब्लू, तो यहाँ पे हम ब्लू को सिलेक्ट करेंगे। दूसरा कलर ग्रे ऑटोमेटिक इसके अंदर पहले से ही है। तीसरे कलर पे हम क्या करेंगे, ब्लैक को सिलेक्ट करेंगे और जो हमारा चौथा कलर है उस पर हम गोल्डन करेंगे। ये देखिए मैंने गोल्डन कर दिया। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसने अड़सठ ओम यहाँ पे शो कर दिया है, अड़सठ ओम यहाँ पे आ गया है। तो इसी तरीके से फ्रेंड आप किसी भी जो रेजिस्टेंस है उसकी वैल्यू निकाल सकते हो कि वो रेजिस्टेंस कितने ओम्स का है। यहाँ पे बिल्कुल आसान है इस ऐप के थ्रू निकालना। तो ये चीज़ें मैंने आपको बता दी है। अब यहाँ पे देखिए कि एक सवाल ये भी आता है कि इसके अंदर हम कितने ओम्स तक के रेजिस्टेंस को यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि इस टाइप के जितने भी ac dc bulb हो गए या फिर led bulb हो गए, तो उसके अंदर आप 10 ओम से लेके 100 ओम्स तक के किसी भी फ्यूजर रेजिस्टेंस को इजीली लगा सकते हो। और कोशिश करो हाफ या एक वाट लगाने की, ठीक है, उससे कम वाट का बिल्कुल भी आपको यूज नहीं करना, नहीं तो वो बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, ये जो पुराना वाला हमारा फ्यूजर रेजिस्टेंस है इसको निकाल के हम नए वाले को डाल देते हैं। उसके बाद फिर हम इसको चेक करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने दोनों फ्यूजर रेजिस्टेंस को लगा दिया है। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो एक्स्ट्रा लेग है ना इसको हम यहाँ से काट देंगे। ये देखिए एक्स्ट्रा लेग को यहाँ पे हम काट रहे हैं क्योंकि इनका कोई भी काम नहीं है। अब यहाँ पे एक चीज़ फ्रेंड मेरी और नज़र पड़ी है, यहाँ पे मेरे को एक प्रॉब्लम और नज़र आई है। फ्यूजर रेजिस्टेंस तो लगा लिया। यहाँ पे देखिए फ्रेंड, ये जो हमारा यहाँ पे ब्रिज रेक्टिफायर आईसी लगी है ना, ये भी मुझे जली हुई नजर आ रही है। ये जो ब्रिज रेक्टिफायर आईसी है ये भी मुझे जली हुई दिखाई दे रही है और ये जो इसकी मेन आईसी है ये भी मुझे हल्का हल्का सा ब्लैक ब्लैक नजर आ रहा है, लेकिन ये कुछ ज़्यादा ही जली नजर आ रही है। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, इसको ये नहीं कि हम यहाँ पे चेक करने लग जाएंगे, यहाँ पे हमें इसे भी रिप्लेस करना पड़ेगा। अब काफ़ी सारे लोगों के दिमाग में ये चल रहा होगा कि ये ब्रिज रेक्टिफायर आईसी हमें कहाँ से मिलेगी। तो देखिए फ्रेंड, ये दुकान पे तो शायद आपको जल्दी से ना मिले, लेकिन जो इस टाइप के आजकल डोम लाइट पैनल वगैरह आते हैं या फिर led bulb के ड्राइवर वगैरह आते हैं, उसके अंदर आपको बैक साइड में ये ब्रिज रेक्टिफायर देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे इस आईसी को निकाल के हम यहाँ पे इजीली लगा सकते हैं, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। तो हम क्या करेंगे फ्रेंड, यहाँ पे सबसे पहले इस आईसी को हमें निकालना है, तो मैं फटाफट इस आईसी को निकाल लेता हूँ। यहाँ पे आप ये भी देख लो कि कैसे हम इस ब्रिज रेक्टिफायर आईसी को निकालेंगे। तो इसके लिए देखिए फ्रेंड, आप मोमबत्ती का भी सहारा ले सकते हो, इस तरीके से भी इसको पीछे से हीट करके निकाल सकते हो। यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम पहले इस लाइटर को जलाएंगे और यहाँ पे देखिए पीछे से इसको हम हीट देंगे। ये देखिए इस तरीके से हम पीछे से हीट देंगे, थोड़ी देर हमें हीट देना है इसको।
ये देखिए यहाँ पे हमने अच्छे तरीके से इसको हीट कर लिया है। अब हीट करने के बाद हम क्या करेंगे, फटाफट दूसरी चिमटी लेंगे और इसको निकाल लेंगे। ये देखिए हमने इसको निकाल लिया है और इसको हम साइड में कर देते हैं, काफ़ी गर्म है ये क्योंकि। तो यहाँ पे इस आईसी को अब हम यहाँ पे लगाएंगे। अब इसके अंदर भी देखिए फ्रेंड एक चीज़ आपको समझनी पड़ेगी, बहुत ही गर्म है यार ये, ओहो मेरा हाथ जल रहा है, तो थोड़ा सा मैं इसको ठंडा होने देता हूँ, बहुत ही गर्म है अभी। तो यहाँ पे फ्रेंड ये ठंडा हो चुका है। अब इसके अंदर देखिए फ्रेंड, इसके अंदर आपको क्या समझना है, ये हमारी एक ब्रिज रेक्टिफायर आईसी है। अब इसका काम क्या होता है कि ये एसी वोल्टेज को डीसी में कन्वर्ट करती है। अब इसका मतलब ये नहीं कि इसके अंदर चार लेग है तो आप किसी भी साइड से इसको लगा दो। देखिए इसके अंदर आपको ये समझना पड़ेगा, अगर आपने इसे उल्टा लगा दिया तब भी प्रॉब्लम हो जाएगी। इसीलिए मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे ये चीज़ें बताना चाहता हूँ ताकि आप अच्छे से इन सब चीज़ों को समझ सको। तो देखिए फ्रेंड इसके अंदर क्या है, देखिए वीडियो के अंदर तो मुझे नहीं पता कि आपको इतने अच्छे से शायद दिखाई दे रहा है कि नहीं दे रहा, लेकिन इसके अंदर आपको क्या देखना है, देखिए थोड़ा सा मैं इसको जूम करके दिखा दूं अच्छे से, ये समझ लो आप। इसके अंदर क्या होता है कि जब इसको हम लेंगे तो इसके अंदर देखिए एक साइड आपको प्लस माइनस का सिंबल दिखाई देगा, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो ये वाली जो लेग है ये प्लस की है और ये वाली माइनस की है, और ये जो इस साइड की लेग है ये हमारी एसी सप्लाई की है। तो हमें इसी हिसाब से इसको लगाना भी है। इसके अंदर जब हम इसको लगाएंगे तो यहाँ पे देखिए ये जो आगे वाली जो लेग हमारी गई है, ये वाली देखिए ये वाला जो पॉइंट है ये हमारा प्लस का है, ये माइनस का है और ये हमारी एसी सप्लाई की है। तो इसी हिसाब से इसको आपको लगाना है, आप उल्टा मत कर देना, क्योंकि अगर आपने उल्टा कर दिया फिर से प्रॉब्लम हो जाएगी। अगर इस आईसी को लगाने के बावजूद भी ये बल्ब काम नहीं करता तो आप समझ जाओ फ्रेंड कि ये देखिए यहाँ का भी एरिया ब्लैक ब्लैक सा हो गया है। फिर ये आईसी हमें रिप्लेस करनी पड़ेगी और ये आईसी मेरे पास फिलहाल है नहीं, तो हम क्या करते हैं एक बार एसी को रिप्लेस करके देख लेते हैं। अगर बात बन गई तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर हम किसी पुराने सर्किट से देखेंगे, कभी मिल जाएगी तो फिर हम इसके अंदर लगा लेंगे। तो फिलहाल जो सामान है हमारे पास उसको हम रिप्लेस करके देख लेते हैं। तो, तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने पुराने वाले ब्रिज रेक्टिफायर को निकाल के दूसरे वाले ब्रिज रेक्टिफायर को लगा दिया है। अब इस ब्रिज रेक्टिफायर को लगाते समय आपको ध्यान ये रखना है कि जो इसकी लेग होती है चारों, वो बिल्कुल पास-पास में होती है, तो कोई भी लेग आपस में शॉर्ट नहीं होनी चाहिए। तो आपको ये खास करके ध्यान रखना है। तो यहाँ पे हमने ब्रिज रेक्टिफायर को यहाँ पे रिप्लेस कर दिया है। तो चलिए अब इसको हम होल्डर के अंदर लगा के देखते हैं कि अब ये जो बल्ब है हमारा काम करेगा कि नहीं करेगा, और नहीं करेगा तो फिर हम आगे देखेंगे और आगे का डाउट हमारा इस आईसी के ऊपर है, ठीक है, क्योंकि इसका चारों ओर का एरिया जो ब्लैक ब्लैक नजर आ रहा है, लेकिन पहले हम यहाँ पे देख लेते हैं चेक करके। तो यहाँ पे अब हम क्या करते हैं, होल्डर के अंदर लगाते हैं। ये देखिए ये होल्डर है, इस होल्डर के अंदर हम बल्ब को लगा रहे हैं। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड, जैसे मैंने इस बल्ब को होल्डर के अंदर लगाया तो ये बल्ब हमारा बिल्कुल बढ़िया तरीके से फुल रोशनी में काम कर रहा है। इसका मतलब फ्रेंड इसका जो सर्किट है हमने रिपेयर कर लिया है सफलतापूर्वक और ये बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रहा है। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक चीज और देख लेते हैं, जो इसकी बैटरी वाली वायर है ना, जिसको हमने हटा रखा है, इसको हम एक बार लगा के देख लेते हैं कि बैटरी के साथ में ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ये भी चेक करना ज़रूरी है। तो यहाँ पे बैटरी वाली वायर को हम लगाएंगे। ये देखिए मैंने बैटरी वाली वायर को लगा दिया है और यहाँ पे हम चिमटी ले लेते हैं और इसके दोनों पॉइंट को यहाँ पे लगा के देखते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे ये बिल्कुल बढ़िया तरीके से बैटरी से भी काम कर रहा है। देखिए मैं हाथ से दबा के दिखा दूँ तो यहाँ पे ये अब बैटरी पे भी काम कर रहा है। अब आप ये मत सोचना कि इस पैनल की पूरी लाइट क्यों नहीं जल रही बैटरी पे। तो देखिए फ्रेंड, इस टाइप की जितने भी हमारे ac dc bulb होते हैं उसकी सारी लाइट नहीं जलती बैटरी पे, इसकी कुछ ही लाइट जलती है। और इसीलिए आपने देखा होगा कि जब इस बल्ब को हम लाइट पे जलाते हैं तो इसकी लाइट थोड़ी तेज होती है और जैसे लाइट जाती है तो इसकी रोशनी कम हो जाती है। उसका यही कारण होता है कि बैटरी पे सारी हमारी एसएमडी नहीं जलती, कुछ ही एसएमडी यहाँ पे काम करती हैं। तो कुल मिला के ये बल्ब हमारा रिपेयर हो चुका है। एक बार फिर से हम होल्डर के अंदर लगा के देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो फ्रेंड कि ये बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रहा है। तो इस तरीके से फ्रेंड आप भी अपने किसी भी ac dc bulb को स्टेप बाय स्टेप चेक करके बड़े आराम से रिपेयर कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।